हाय गाइस, तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ zunsolar के इस 180 Watt Mono Perc panel की मैक्सिमम पावर कि ये दिन के समय आपको मैक्सिमम कितने Ampere तक दे सकता है। तो अभी जो है दिन के साढ़े ग्यारह बज रहे हैं और जो इसकी Maximum Ampere जनरेट होते हैं वो लगभग आपको जो है साढ़े बारह बजे से लेके एक बजे के बीच या डेढ़ बजे के बीच में देखने को मिलते हैं। और आज का दिन जो है वो काफ़ी ज़्यादा खिला हुआ है और यहाँ पे अच्छी खासी धूप है, तो आप देख सकते हैं, तो मौसम काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पे जो है हम इसका चेक करेंगे कि आज जो है ये मैक्सिमम कितने Ampere तक जाता है। तो चलिए फिर आगे देखते हैं।
तो गाइस ये हमारे सोलर के वायर हैं जो कि ऊपर से आ रहे हैं और इसे हमने लगाया है UTL के SMU में। तो जो भी हमारे Solar pannel से Maximum Ampere आएंगे वो मैं आपको इसी के ऊपर दिखाने वाला हूँ। तो अभी जो है हमारी बैटरी चार्ज है, कोई भी लोड नहीं चल रहा है, इस वजह से ये 2.4 Ampere 2.5 Ampere दिखा रहा है। तो अभी थोड़ा सा वेट करते हैं एक बजने का और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो गाइस अभी दिन के एक बज रहे हैं और मैंने कुछ लोड भी चला रखा है। तो अभी आप बैटरी के वोल्टेज देख सकते हैं कि 13.88 है और यहाँ पर जो Ampere हमें मिल रहे हैं वो 9.6, 9.7, 9.5 के आसपास ये आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देखिए थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा मैक्सिमम पावर के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जो बैटरी के वोल्टेज हैं वो थोड़े से बढ़ गए हैं और अभी हमें जो है 10 Ampere यहाँ पे मिल रहे हैं। तो ये देखिए zunsolar का जो 180 वाट का पैनल है वो हमें यहाँ पे 10 Ampere तक दे सकता है। तो थोड़ा सा और देखते हैं, तो यहाँ पे देखिए 10.1 Ampere तक आ चुका है। तो गाइस ये बहुत ही रेयर केस में होता है, ये नहीं कि आपको जो है ये डेली देखने को मिलेगा, ये कभी-कभी आपको देखने को मिल सकता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये 10.1 Ampere तक इस समय हमें दे रहा है। तो ये हमेशा पूरी तरीके से स्टेबल नहीं रहेगा। तो थोड़ा सा और वेट करते हैं, देखते क्या होता है। तो यहाँ पे जो है हमारे बैटरी के वोल्टेज भी मेंटेन है और अभी ये जो है 9.8 Ampere पे आ चुका है, 9.7 Ampere पे आ गया है, तो 9.6 Ampere पे आ गया है। तो थोड़ा सा और वेट करते हैं और अभी आप देखिए बैटरी के वोल्टेज फिर बढ़ गए हैं और यहाँ पे जो है 9.7 Ampere तक ये आ चुका है और अभी ये इस पे स्टेबल है। तो मैक्सिमम जो है मैंने इसे 9.6, 9.7 Ampere तक रहते हुए देखा है, लेकिन बहुत बार कम ऐसा होता है जब मैंने इसे 10 Ampere तक जाते हुए देखा, लेकिन मैंने इसे कई बार इसमें जाते हुए देखा था। लेकिन आप यहाँ पे खुद सोच सकते हैं कि इस समय लोड भी चल रहा है, SMU में भी लगा हुआ है, तब भी ये आपको इतना ये Ampere शो कर रहा है। तो बहुत से लोगों ने आपको मल्टीमीटर से चेक करके दिखाया होगा, लेकिन मैं आपको जो है रियल टाइम में SMU पे दिखा रहा हूँ, जो कि बहुत बड़ी बात है। यहाँ पे मैंने देखिए थोड़ा सा बटन को प्रेस किया है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 14.3 वोल्ट जो है सोलर से आ रहे हैं और अभी भी जो है हमें 9.9 Ampere, 9.8 Ampere देखने को मिल जा रहे हैं। तो जो zunsolar का 180 वाट का Mono Perc panel होता है वो आपको कभी-कभी जो है इतना मैक्सिमम पावर दे सकता है। वैसे आपको जो है 9.4 से लेके 9.5 जो है Ampere आराम से जो है मिल जाते हैं zunsolar के 180 Watt solar pannel से। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं और मैंने आपको जो है SMU के ऊपर दिखाया, लोड चलते हुए दिखाया, जो कि यहाँ पे आपको कोई भी नहीं दिखाएगा। तो ये बहुत ही रेयर कंडीशन में होता है कि zunsolar का आपको जो है 180 वाट का पैनल 10 Ampere से भी ज़्यादा यहाँ पे दे दे। तो गाइस मैं जो है इस वीडियो को रिकॉर्ड करते समय बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था, इस वजह से मैं टाइम आपको शो नहीं कर पाया।
तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। लेकिन zunsolar के इस 180 वाट मोनोपर्क पैनल ने बहुत ही दिल खुश कर दिया है, बहुत ही कमाल के लाजवाब Ampere दिए हैं। और गाइस आप भी जो है अपने सोलर पैनल से मैक्सिमम पावर अचीव कर सकते हैं। कैसे अचीव कर सकते हैं उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा। और गाइस बहुत ही अच्छा लग रहा है इसकी मैक्सिमम पावर देख के। सस्ता है लेकिन बहुत ही अच्छा काम करता है। तो काफ़ी अच्छा जो है ये सोलर पैनल रहा और बहुत ही अच्छा मौसम है, बिल्कुल दिल खुश कर दिया। और गाइस अगर आप इसी तरह के नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हो तो आप हमें जो है सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर भी कर देना। और अगर आपको जो है किसी प्रोडक्ट के बारे में वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा लोग जो है किसी एक प्रोडक्ट के बारे में बोलेंगे तो सबसे पहले हम उसी प्रोडक्ट का जो है रिव्यू, अनबॉक्सिंग वगैरह करेंगे। तो गाइस जल्दी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। तो चलो फिर बाय बाय, टाटा।